हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Chaliye Jante hai india में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कांता प्रसाद की, और कांता प्रसाद वो शख्सियत है जो कि Baba Ka Dhaba से फेमस हुए, और बाबा को ढाबा को फेमस करने वाले गौरव वासन एक फूड ब्लॉगर हैं। और गौरव वासन की हालत इस समय ऐसी हो गई है कि जिस तरीके से कोई भी शख्स किसी की हेल्प करता है और उसके बाद वही शख्स उसके ऊपर हावी हो जाता है, तो वही सिचुएशन है आज गौरव वासन की। उन्होंने हेल्प करने की सोची, वो उड़ता हुआ तीर उन्होंने बाबा का ले लिया और आज वो इसीलिए परेशान भी हैं और अपने आप को कोस भी रहे होंगे। तो दोस्तों गौरव वासन फूड ब्लॉगर हैं। बेसिकली फूड ब्लॉगर वही काम करता है जो कोने में गली कूचे में जब कोई शख्स एक बेहतरीन खाना बनाता है, बेहतरीन स्वाद होता है उसके खाने का, तो उस चीज़ को वो प्रमोट करता है और जो खाने के शौकीन होते हैं वो वो वीडियो देख करके वहाँ तक पहुँचते हैं। तो दोस्तों वही काम गौरव वासन करते हैं और गौरव वासन भी यही काम करने मालवीय नगर स्थित Baba Ka Dhaba पर पहुँचे थे। तो दोस्तों Baba Ka Dhaba की बात करें तो शायद उनको इस चीज़ की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि उनके खाने में कोई इतना आ, अच्छा हिसाब किताब नहीं था या कोई इतना अच्छा फेमस चीज़ नहीं थी जिसको प्रमोट किया जा सके। लेकिन वो एक फूड ब्लॉगर है, उन्होंने सोचा कि यहाँ पर एक वीडियो बनाई जाए और Baba Ka Dhaba उसी वीडियो में अपनी आप बीती या अपनी परिस्थितियों पर रो रहे थे, जो वीडियो में कैप्चर हो गया। तो दोस्तों क्या Baba Ka Dhaba के कांता प्रसाद को इसकी ज़रूरत थी? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पूरे भारत में लाखों वेंडर ऐसे हैं जिनके पास कई स्टॉल भी नहीं है, लेकिन एमसीडी से मिला हुआ स्टॉल इनके पास है जो कि कोई हटा नहीं सकता। यानी लाखों वेंडर ऐसे हैं जो इस डर से बाहर निकलते हैं, अपना ठेला खोमचा लगाते हैं कि हो सकता है एमसीडी वाले या वहाँ का नगर निगम उनको कभी भी उठा करके ले जा सकता है और उनका हफ्ता दस दिन का काम बंद हो सकता है। तो ये स्थिति Baba Ka Dhaba की नहीं थी दोस्तों। उनको प्रॉपर एक जगह अलॉट है जिनका किराया उनको नहीं देना। अगर कोई रसीद वगैरह जो कटती है एमसीडी की वो बहुत नॉर्मल चीज़ होती है। तो दोस्तों उनको उस चीज़ की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन वो फिर भी अपनी उस वीडियो पर जो वो बना रहे थे उस पर वो रोए और हमारे देश की इमोशनल जनता उनकी मदद करने की सोची। तो दोस्तों पहली चीज़ मैं बता दूं कि मदद अगर आपको करनी है तो किसी के साथ हेल्प जो है वो पैसों से ना करें। दोस्तों अगर आपको मदद करनी है तो किसी शख्स की अगर बीमारी चल रही है उसका इलाज करा दीजिए। कोई शख्स ऐसा है जिसके बच्चे पढ़ना चाहते हैं लेकिन पैसों की वजह से नहीं पढ़ पाते तो उनको पढ़ा दीजिए। लेकिन अगर आप किसी की मदद पैसों से करते हैं तो दोस्तों उसकी ये आदत बन जाती है कि वो यही सोचता है कि आज ये शख्स आया है, कल कोई और शख्स आएगा, तो इस तरीके से वो उस चीज़ का आदी हो जाता है और वो काम नहीं करता। तो दोस्तों यहाँ भी यही सिचुएशन क्रिएट हुई। हालांकि Baba Ka Dhaba में काम चल रहा था, वो अपना गुजर बसर कर सकते थे। और अगर बात करें तो कई सारी ऐसी वीडियो भी आई है जिसमें पता चला है कि बाबा शराब पीता था, यानी उसके घर के लोगों ने ये चीज़ें एक्सेप्ट करी हैं। तो दोस्तों उनको इस चीज़ की खास ज़रूरत नहीं थी, ना ही उनको कोई किराया देना था, ना ही वहाँ से किसी ने उनको हटाना था। तो दोस्तों आज स्थिति ये है कि Baba Ka Dhaba पर लोग जा ही नहीं रहे, फिर वही स्थिति पर आ चुके हैं। लेकिन Baba Ka Dhaba के पास कुछ फंड जो आया था वो इकट्ठा हो गया, तो बाबा का काम चलेगा, कुछ सालों तक चलेगा। और दोस्तों यही जो फंड आने की वजह से जो एटीट्यूड आया है बाबा के अंदर में, जैसा कि आप देख सकते हैं, जो शख्स पहले रो रहा था आज वो वकील कर रहा है, थाने में रिपोर्ट कर रहा है। तो दोस्तों बात करें अगर सोशल मीडिया की तो वो दो हिस्सों में बटा है। पहला एक हिस्सा जो गौरव वासन की मदद के लिए है, यानी वो उनको सही ठहरा रहा है, और दूसरा हिस्सा जो कि बाबा को इंसाफ दिलाना चाहता है कि बाबा के साथ चीटिंग हुई। तो दोस्तों मेरा ओपिनियन ये है कि Baba Ka Dhaba को इस चीज़ की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि लाखों वेंडर ऐसे हैं अभी भी भारत में जिनके पास स्थायी ठिकाना नहीं है, स्थायी चीज़ नहीं है। वो काम करना चाहते हैं लेकिन उनके पास कोई स्थायी स्थान नहीं है जहां पर वो बैठ करके काम कर सकें। तो अगर हमें उनकी मदद करनी हो तो उस चीज़ के लिए हमें मदद करनी चाहिए, क्योंकि वो व्यापार करना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं। तो दोस्तों उनको ज़्यादा ज़रूरत है। अब ऐसे कई सारे चैनल हैं दोस्तों जो कि हेल्प करते हैं, किसी की मदद करते हैं, किसी को वेटिंग मशीन देते हैं, किसी को खोखा देते हैं, किसी को रेड़ी देते हैं काम करने के लिए। ऐसे लोगों से मैं पूछना चाहूँगा कि वो इनकी मदद तो करते हैं, लेकिन क्या दो महीने बाद वही स्थिति होती है? वो ठेला, वो रेड़ी, वो खोखा, वो वेटिंग मशीन क्या उनके पास है? नहीं दोस्तों, वीडियो बनाने के बाद कभी भी कोई उनके पास नहीं जाता और ना ही चेक करता है कि क्या वो दो महीने एक महीने जो गुजर गए हैं उसके पास वो चीज़ वहाँ पर है। वो बेच देता है दोस्तों, वो उसको औने पौने भाव में बेच देता है, वापस वो भीख मांगना शुरू कर देता है। तो दोस्तों हेल्प करनी है तो सिर्फ और सिर्फ उन लोगों की करिए जिनको इसकी ज़रूरत है। पहला कि हमें किसी का इलाज करा देना चाहिए अगर उसके पास पैसे नहीं है। क्यों? क्योंकि दोस्तों जो बीमारी होती है वो अचानक आती है और अचानक आने वाली बीमारियां जो होती हैं वो खर्चा भी साथ में लाती हैं, और हो सकता है उन लोगों के पास पैसे ना हो, और उनका इलाज रुक जाए और उसकी वजह से उनके साथ कुछ मिसहैपनिंग हो जाए। तो दोस्तों, हमें लोगों का इलाज करा देना चाहिए जिनके पास पैसे नहीं हैं, अगर वो बीमारी से जूझ रहे हैं। दूसरी चीज़, अगर कोई पढ़ना चाहता है लेकिन वो मजबूरी की वजह से काम करता है तो हमें उनकी ज़िम्मेदारी ले लेनी चाहिए। हमें ऐसी संस्था, यानी जो यूट्यूब पे अगर ऐसी कोई संस्था है जो लोगों की हेल्प करता है रेडी, खोमचा और ये सब लगाने के लिए, तो उनको ये चाहिए कि उनकी पढ़ाई की शिक्षा गवर्नमेंट स्कूल में करा दें। और ऐसी चीज़ें हैं जिसमें उनकी मदद की जा सकती है जो कि उसकी हेल्प हो, एक भीख ना हो। तो दोस्तों, हमें उन्हीं लोगों की मदद करनी चाहिए जिनको इसकी आवश्यकता होती है। बात करेंगे कांता प्रसाद की, तो कांता प्रसाद के पास एमसीडी का अलॉटेड स्टॉल है, उनको इस चीज़ की ज़रूरत बिल्कुल नहीं थी।